Hello everyone, welcome back to my channel viewers. आज की इस वीडियो में हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं सीटेट के एग्ज़ाम के लिए। CTET PEDAGOGY पेपर वन अगर आप लिए हैं, पेपर वन में अगर आपने उर्दू का यानी कि लैंग्वेज चूज़ की है, या पेपर टू में अगर आपने उर्दू की लैंग्वेज चूज़ की है, तो ये सभी के लिए है। तो लेट अस स्टार्ट। सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, बोलने और ज़बान सीखने, बोलने और ज़बान सीखने में द-, सीखने में देरी लगाने वाले बच्चों को तरगीब देने के लिए कौन सी सरगर्मी बेहतर है। यहाँ पे कह रहे हैं ऐसे बच्चों को तरगीब देना है, तरगीब मतलब होता है मोटिवेट करना है, आपको प्रेरणा देना है जो बच्चे धीरे गति से सीखते हैं, तो उनके लिए कौन सी एक्टिविटी यहाँ पे बेहतर होगी। ठीक है, पहला ऑप्शन यहाँ पे है बोलने की सलाहियत से मुतालिक किसी माहिर का खिताब। तो यहाँ पे अगर आप बच्चों को खिताब दे देंगे तो ये उनके काम के नहीं होगी सरगर्मी। सेकंड है असातिज़ा के ज़रिए अक्सर की जाने वाली इस्तिलाह, यानी कि इस्तिलाह मतलब होता है करेक्शन। ठीक है, थर्ड है तुलबा की बातचीत को रिकॉर्ड करके उसका तजज़िया करना, या फिर फोर्थ ऑप्शन है आपस में गुफ्तगू करने की तरगीब देना। तो सबसे बेस्ट यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा जिसके ज़रिए ऐसी एक्टिविटी कौन सी है जिसके ज़रिए बच्चों में बोलने और ज़बान सीखने में मतलब जो देरी लगा रहे हैं बच्चे, वो उनकी जो ये, ये जो इनकी यानी कि ये जो इनमें एक तरह से ख़राबी है वो उसको दूर करना है आपको। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन फोर, जिसमें बच्चे को आप तरगीब दें कि वो आपस में ही गुफ्तगू करें। जब वो आपस में गुफ्तगू, गुफ्तगू करेंगे तो जो ज़बान की महारत होती है एल एस आर डब्ल्यू, ये चारों ही स्किल इससे बढ़ेगी। ठीक है, यानी कि बच्चा जब इंटरेक्ट करता है, वो गुफ्तगू करता है आपस में, तो वो सुनता भी है, बोलता भी है। ठीक है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन फोर, आप आपस में गुफ्तगू करने की तरगीब देना। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, एक ऐसे क्लासरूम में जहां बच्चों को मरकज़ियत हासिल हो, ठीक है, तो यानी कि बच्चे को केंद्र माना जाए, बाल केंद्रित शिक्षा आपने पढ़ा होगा, हिंदी में बाल केंद्रित शिक्षा कहते हैं, यानी कि बच्चे पर ही फोकस हो। पहला ऑप्शन है बच्चे के लिए कई तरह की सीखने की सरगर्मी जारी रहती हैं, या फिर सेकंड ऑप्शन है बच्चे दर्जे के दरमियान में बैठते हैं। देखिए मरकज़ियत या मर, यानी कि बच्चों का मरकज़ियत मतलब ये नहीं होता है कि बच्चा बीच में बैठता हो, इसका मतलब ये नहीं है, बाल केंद्रित शिक्षा का मतलब ये नहीं होता है कि बच्चा बीच में बैठता हो, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सेकंड नहीं होगा। ऑप्शन थर्ड है कि बच्चे उस्ताद की निगरानी में दीगर बच्चों को पढ़ाते हैं, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। ऑप्शन फोर है कि उस्ताद गैर सरगर्म और तुलबा सरगर्म होते हैं, यानी कि यहाँ पे कह दिया कि जो उस्ताद हैं, टीचर हैं, वो गैर सरगर्म हो, तो ये भी आपका ऑप्शन नहीं होगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, जिसमें लिखा है कि तुलबा के लिए कई तरह की सीखने की सरगर्मियाँ जारी रहती हैं। ऑप्शन वन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, तुलबा की कवायद के एतबार से दुरुस्त। ठीक है, यहाँ पे कह रहे हैं कवायद के इनकी ग्रामेटिकली वो सही हो, मंतकी तौर पर मर, मरबूत जुमले बनाने की सलाहियत उसमें हो। मरबूत मतलब होता है कनेक्टेड, यानी कि ऐसे ना हो कि एक दूसरे से जुमला अलग अलग है, यानी कि कनेक्टेड वे में जुमले बनाने की सलाहियत हो और वो भी दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ। यहाँ पे देखिए आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे तलफ़्फ़ुज़ की बात कर दी, तलफ़्फ़ुज़ यानी कि उच्चारण जिसे कहते हैं प्रोनाउंसिएशन, तो तलफ़्फ़ुज़ के साथ डैश की अंदाजे यानी कि अंदाज़ कारी का हिस्सा है, यहाँ पे कह रहे हैं। ठीक है, अंदाजे कारी का हिस्सा है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन वन है तख्लीकी तख्लीकी सलाहियत, ऑप्शन सेकंड है बोलने की सलाहियत, ऑप्शन थर्ड है लिखने की सलाहियत या फिर है सुनने की सलाहियत। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बोलने की सलाहियत, क्योंकि यहाँ पे दिया था कि दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ, तो आपको ये इग्नोर नहीं करना है, ध्यान में रखना है कि तलफ़्फ़ुज़ यानी कि जब बच्चा बोलेगा तभी तो उसका तलफ़्फ़ुज़ करेक्ट है या नहीं करेक्ट है तभी पता चलेगा, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सेकेंड। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, लिखने या बोलने के दौरान तुलबा बाज़ बाज़ लफ्ज़ों के दुरुस्त इस्तेमाल और उनके मायने जानने में दुश्वारी महसूस करते हैं। इस सूरत हाल को दुरुस्त करने के लिए यानी कि लिखने और बोलने में बहुत से तुलबा ऐसे हैं जो दुश्वारी महसूस कर रहे हैं, तो ऐसे सूरत हाल यानी कि ऐसे सिचुएशन में क्या करना चाहिए। पहला है बोलने और लिखने की मश्क के लिए ज़्यादा क्लास लेनी चाहिए, या फिर सेकंड है गलतियों की निशानदेही करके इस्तिलाहात की जांच करनी चाहिए, या फिर थर्ड है तुलबा की तवज्जो बुनियादी अल्फाज और उनके ताल्लुक़ रखने वाले लफ्ज़ों की तरफ मबजूल मबजूल करानी चाहिए। ठीक है, मबजूल करानी चाहिए। या फिर ऑप्शन फोर है कि तुलबा को लफ्ज़ों के मायने बताने चाहिए ताकि वो उन्हें याद और इस्तेमाल कर सकें। तो ऑप्शन फोर आपका कह रहा है याद कर सकें, इसलिए कहीं पर भी आपको अगर याद करने का बात आए, रोट लर्निंग को प्रमोट किया जा रहा है, तो वो ऑप्शन नहीं होता है। यहाँ पे कह रहे हैं कि जो भी बच्चे ने गलतियाँ की हैं उसे वो अंडरलाइन कर लें, निशान लगा लें और फिर उसको करेक्ट करें। या फिर फर्स्ट ऑप्शन है कि बोलने और लिखने की मश्क के लिए ज़्यादा क्लासेस लें, तो ये पॉसिबल नहीं होता है कि हर वक्त क्लासेस लगाएं, एक्स्ट्रा क्लासेस लें, इसलिए यहाँ पे आपको बेस्ट ऑप्शन चुनना है और बेस्ट ऑप्शन आपका ऑप्शन थ्री है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि जो बुनियादी अल्फाज हैं उन पे तवज्जो देनी चाहिए, उनसे रिलेटेड जितने भी लफ्ज़ हैं उन उनकी तरफ मबजूल करानी चाहिए, यानी कि उनके जो भी यानी कि जो भी तवज्जो है वो उनकी तरफ मबजूल करानी चाहिए, जो बुनियादी होता है स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीसरा।
अगला क्वेश्चन है question number five, community language teaching, ठीक है, कम्युनिटी लैंग्वेज टीचिंग बुनियादी खसूसियत है किस चीज़ की? पहला देखिए क्या है, बातचीत के लिए आमोजिश पर जोर देना, या फिर है ग्रामर पर ज़्यादा तवज्जो देना, या फिर तीसरा है ज़बान की सरगर्मियों का दर्जा दर्जे की सरगर्मियों तक महदूद रखना। यहाँ पे कह रहे हैं लैंग्वेज की जितनी एक्टिविटी होती है वो केवल क्लास की क्लास के अंदर ही तक महदूद रहें, यानी कि वो आपके लाइफ यानी कि विद्यालय के बाहर ना जुड़ें। और हमारा एनसीएफ क्या कहता है, यानी कि एनसीएफ 2005 ये कहता है कि जो भी आप पढ़ाएं वो बाहर की ज़िंदगी से जोड़ करके पढ़ाएं। तो यहाँ पे ऑप्शन तीसरा आपका नहीं होगा। ऑप्शन फोर है कि आमोज़िशी अमल में आमोज़गार के ज़ाती तजुर्बात को कोई अहमियत नहीं दी जानी चाहिए। देखिए ऐसा अगर आप करेंगे कि बच्चे जो भी अपने साथ पर्सनली अनुभव लेकर आए हैं आप उसको अहमियत नहीं देंगे तो ये बच्चों के साथ नाइंसाफ़ी होगी, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन फोर भी नहीं होगा। यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, ठीक है, बातचीत के ज़रिए आमोजिश पर जोर देना, ग्रामर पर ज़्यादा तवज्जो देना। यहाँ पे ग्रामर, और अब ध्यान रखिएगा प्राइमरी लेवल पर आपको ग्रामर पे आंसर, यानी कि अगर ग्रामर वाला ऑप्शन आए तो आपको ज़्यादातर यानी कि मोस्ट ऑफ the ये ये ऐसा माना गया है कि आपको ग्रामर पे जोर नहीं देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सेकेंड भी नहीं होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन वन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो पढ़ाया जाए वो सिखाया भी जाए ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि पहला है मुअल्लिम की समाजी मआशी सतह तुलबा से कदरें मुख्तलिफ़ होती हैं, ठीक है, ऐसा ज़रूरी नहीं है मुख्तलिफ़ होती हों। सेकेंड है मुअल्लिम तुलबा किसी मौजू पर कभी मुकम्मल दस्तरस हासिल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। थर्ड ऑप्शन है कि तुलबा की काबिलियत शख्सियत मुख्तलिफ़ होती है और मुख्तलिफ़ पस मंज़र से ताल्लुक़ रखती है। यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा ही, क्योंकि यहाँ पे कह रहे हैं कि जो एक बच्चे की काबिलियत है, एक बच्चा दूसरे बच्चे से अलग होता है, आपने पढ़ा होगा इंडिविजुअल डिफरेंसेस, हर बच्चे की सीखने की गति अलग होती है, विकास अलग तरह से होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीसरा, जिसमें लिखा है कि तुलबा की काबिलियत शख्सियत मुख्तलिफ, शख्सियत यानी कि उसकी पर्सनैलिटी मुख्तलिफ होती है और मुख्तलिफ पस मंज़र से ताल्लुक़ रखते हैं, यानी कि अलग अलग बैकग्राउंडों से आते हैं, अलग अलग पस मंज़र से वो ताल्लुक़ रखते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीसरा, ऑप्शन फोर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, ज़बान के दर्जे में बैठने का निज़ाम लचीला होना चाहिए चाहिए क्योंकि पहला है ये तुलबा को बार बार अपनी जगह तब्दील करने में मुआविन होता है, या फिर है ये जोड़ी और इज्तिमाई, इज्तिमाई मतलब होता है ग्रुप में, ठीक है, इज्तिमाई कामों को आसान बनाता है, या फिर थर्ड है ये मुअल्लिम की ज़िम्मेदारियों को कम करता है। अब मैंने आपको बताया था कभी भी अगर ज़िम्मेदारी आए कि टीचर का वक्त बच रहा है या समय बचा रहे हैं या ज़िम्मेदारी कम कर रहे हैं या बोझ कम कर रहे हैं, इस तरह के ऑप्शन आप टिक नहीं करेंगे, ठीक है। ऑप्शन फोर है ये नज़्म व नश्क को कायम रखने में उस्ताद की मदद करता है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड कि ये जोड़ी और इज्तिमाई कामों को आसान बनाता है, यानी कि जो ग्रुप में काम होते हैं उन कामों को ये आसान बनाता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, दर्ज ज़ैल में दर्ज ज़ैल में ज़बान से मालामाल माहौल को फ़रोग़ देने के लिए उस्ताद को चाहिए कि पहला है वालिदैन से अपने बच्चे की देखभाल करने के लिए कहे, या फिर सेकंड ऑप्शन है कि हर बच्चे के लिए यकसा हदफ टारगेट मुकर्रर करे, या फिर थर्ड है कि तुलबा को दर्जे में अपने तजुर्बा शेयर करने की इजाज़त दे। यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा ही, क्योंकि यहाँ पे आप बच्चे को जो उन्होंने तजुर्बा यानी कि जो अनुभव किया है उसको शेयर करने की आप इजाज़त दे रहे हैं, यानी कि परमिशन दे रहे हैं। तो जहाँ पर भी आप बच्चे को उनके तजुर्बात शेयर करने के लिए, उनके अनुभव को यानी कि शेयर करने के लिए कहेंगे, वो सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीसरा। ऑप्शन फोर था कि बच्चों के बोलने के वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा इजाफा करें। यहाँ पे वक्त में कह रहे हैं, बोलने के वक्त में। तो यहाँ पे आपको बेस्ट चुनना है, तो बेस्ट आपका ऑप्शन तीसरा है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीसरा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, किसी ड्रामे को पढ़ाने का बेहतरीन तरीका ये है कि पहला है ड्रामे की कहानी और कवायदी अज्जा से मुतालिक खुसूसी सवालात पर मुश्तमिल आजमाइश की जाए, यानी कि उनके जो अज्जा हैं, जो पार्ट्स हैं ड्रामे की, उससे रिलेटेड आप सवाल करें। या फिर सेकेंड है कि तुलबा उसे खामोशी से कई बार पढ़ें और कहानी को समझ लें। या फिर थर्ड है कि तुलबा अलग अलग ग्रुपों में तकसीम होकर, यानी कि अलग अलग ग्रुप बना ले, उसमें वो तकसीम होकर पलात को समझने के बाद ज़्यादा यानी कि समझने के बाद ड्रामा प्ले करें। देखिए यहाँ पे रोल प्ले की बात आई और जहाँ पर भी बच्चे को रोल प्ले कराया जा रहा हो तो वो सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है, क्योंकि रोल प्ले में चारों ही ज़बान की महारतों को फ़रोग़ दिया जाता है। यहाँ पे करेक्ट आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा कि तुलबा अलग अलग ग्रुपों में तकसीम होकर पलात को समझने के बाद ड्रामा प्ले करें। ऑप्शन यहाँ पे आपका तीसरा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, तुलबा की लिखने की सलाहियत का अंदाज़ा करने के लिए ज़रूरी ये है ज़रूरी है कि पहला है कवायद को नुमाया जगह दी जाए, या फिर उन्हें अपने ख़यालात का इजहार करने के लिए कई मौके दिए जाएं। देखिए यहाँ पे बच्चों को अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि वो अपने ख़यालात का इजहार करें। और लैंग्वेज क्या है, लैंग्वेज आप ये लिंग्विस्टिक पेपर सॉल्व कर रहे हैं, लैंग्वेज सॉल्व कर रहे हैं, और लैंग्वेज का मतलब यही होता है कि बच्चे अपने ख़यालात का इजहार करें। तो इससे अच्छा ऑप्शन क्या होगा जिसमें आप बच्चे को मौका दे रहे हैं कि वो अपने ख़यालात का इजहार करें। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सेकेंड। ऑप्शन थर्ड क्या था कि तुलबा के लिखने के अमल के दौरान ही उस पर राय दी जाए और बाद में नहीं। तो ऐसा नहीं है कि बाद में राय नहीं दी जाए, तो ऑप्शन आपका तीसरा नहीं होगा। ऑप्शन फोर है कि मौज़ूआत मौज़ूआत अल्फाज वगैरह से मुतालिक इंतखाब का दायरा महदूद रखा जाए। यहाँ पे तो दायरा महदूद कर रहे हैं, तो ऑप्शन फोर भी नहीं होगा। यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दूसरा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, शायरी के लिए क्या जानना ज़रूरी है? पहला है अरूज़, कवायद या इल्म नहू या इल्म सर्फ। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा अरूज़। अरूज़ जानना ज़रूरी होता है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन वन।
अगला सवाल है सवाल नंबर बारह, निसाबी किताब में ड्रामा का लुत्फ़ बच्चे तब लेंगे जब, यानी कि जो लैंग्वेज जो उनकी सिलेबस की किताबें होती हैं उसमें जो ड्रामे होते हैं उसका लुत्फ़ बच्चे तब लेंगे जब, पहला ऑप्शन है मुअल्लिम ड्रामा पढ़ाता है पढ़ाता है पढ़ता है और बच्चे सुनते हैं, यानी कि जब टीचर पढ़ाएगा पढ़ता है और बच्चे केवल सुन रहे हो। या फिर सेकेंड है ड्रामा अमली तौर पर करते हैं। देखिए मैंने आपको बताया था कि कहीं पर भी रोल प्ले की बात आए जहाँ पे बच्चा खुद प्ले यानी कि खुद प्ले कर रहा हो, तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, ड्रामा अमली तौर पर करते हैं। अमली मतलब होता है प्रैक्टिकली, यानी कि वो खुद कर रहे हैं, रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर ऑप्शन सेकेंड ही हो जाएगा। ऑप्शन थर्ड देख लीजिए क्या है कि मुअल्लिम से ड्रामे से मुतालिक तफसीली जानकारी जमा करते हैं। या फिर ऑप्शन फोर है खामोशी से ड्रामा पढ़ते हैं। तो यहाँ पे देखिए कुछ भी ऑप्शन सही नहीं है, सबसे सही ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन सेकेंड दिया है कि जहाँ पे बच्चे खुद ही कर रहे हैं, अमली तौर पर करते हैं। ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सेकेंड। क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, रोल प्ले का बुनियादी मकसद क्या है? मुकालमा लिखने की महारत की जांच करना है। देखिए रोल प्ले मैं आपसे कहती हूँ कि रोल प्ले पे टिक लगाइएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन आ गया कि इसका मकसद क्या होता है। पहला क्या है, मुकालमे लिखने की महारत की जाँच करना। सेकंड देखिए यहाँ पे कोई लिखने की प्रैक्टिस नहीं हो रही है, जो यहाँ पे लिखने की वो भी मुकालमे लिखने की महारत को जांच करना, ये नहीं होता है। ऑप्शन सेकंड है पढ़ने की आदत को फ़रोग़ देना। ऑप्शन थर्ड है तर, तरसीली महारतों को फ़रोग़ देना। तरसीली मतलब होता है ट्रांसफ़र, यानी कि आप अपनी बात का इजहार कर पाएँ, उसे ट्रांसफ़र कर पाएँ दूसरे तक। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीसरा ही, क्योंकि रोल प्ले में क्या होता है, आप कोई डायलॉग बोलते हैं, दूसरा फिर अपना कैरेक्टर प्ले करता है, तो इस तरह से यहाँ पे तरसीली महारतों को फ़रोग़ देना ही इसका बुनियादी मकसद हो जाएगा रोल प्ले का। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीसरा। ऑप्शन फोर था अदाकारी के फ़न को फ़रोग़ देना, तो यहाँ पे ये भी ऑप्शन नहीं होगा, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, एक सहूलियतकार के तौर पर ज़बान के मुअल्लिम की अहमियत अहम ज़िम्मेदारी होती है। पहला है तलबा के लिए ज़बान के बामायनी इस्तेमाल के मौके यानी कि पैदा करना, यानी कि मौके देना। तलबा के लिए ज़बान के बामायनी मतलब होता है मीनिंगफुल इस्तेमाल के मौके मौके उन्हें देना, मौके पैदा करना। या फिर सेकंड है बड़ी मिकदार में मवाद फराहम करना और तलबा को सुनने के लिए तैयार करना, ठीक है। या फिर थर्ड है कि सख्ती से क्लास को कंट्रोल में रखना, कंट्रोल करना और वक्त पर निसाब पूरा करना, यानी कि आप कंट्रोल में रखें क्लास को और जो भी सिले जो भी सिलेबस है उसे आप टाइम के अंदर पूरा करें। या फिर फोर्थ है कि बुलंद आवाज़ से सबक पढ़ना और हर बार वजाहत करना, यानी कि हर बार एक्सप्लेन करना। तो जहाँ भी आप बच्चे को मौका दें, अपॉर्चुनिटी दें, वो सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है। इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन वन। आज की वीडियो में इतने ही क्वेश्चन, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। वीडियो अच्छी लगे, आपके लिए हेल्पफुल रहे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें इस वीडियो को, और अगर तक अगर अभी आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ।